Hello everyone, welcome to my blog. मैं हूँ ज़ीनत। गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठीक होंगे। मैं भी यहाँ ठीक ठाक हूँ। तो मैंने यहाँ बना ली है चाय। आज है संडे, तो मैं अपने सबसे पहले अपने हस्बैंड को दे दूँगी चाय, क्योंकि ये बहुत चिक चिक करते हैं, सुबह से ही परेशान करने लग जाते हैं। वैसे तो हम स्कूल में स्कूल जाते हैं बच्चे, तो मुझे वैसे भी उठना पड़ता है, बट ये संडे वाले दिन ना स्कूल जाना होता है, फिर भी ये सुबह ही हमें उठाने लग जाते हैं। तो यहाँ पर बना ली है मैंने चाय, तो मैं चाय अपने बच्चों को दे दूँगी। तो बच्चे ने, <laughs> बेटी ने मेरी क्या करा, अंदर ही टोस्टर उठा के रख लिया, बोली मम्मी बाहर ठंड लग रही है, अंदर आ जाओ मम्मी। तो फिर मैं अंदर ही इसने ब्रेड को सेक लिया टोस्टर से। तो फिर हम लोगों ने चाय पी ली थी यहाँ पर। फिर यहाँ मेरे हस्बैंड आ गए थे। इन्हें संडे वाले दिन पता नहीं कितनी भूख लगती है, ये सुबह से ही लग जाते हैं कि ये बना ले, वो बना ले, ये कर ले, वो कर ले। मैंने कहा मैं नहीं बना रही, जाओ तुम ही बना लो। तो ये भगोना अपना भगोना धो रहे थे, दूध का भगोना था ये, तो ये धो रहे थे इसमें। तो इन्होंने अपने लिए शकरकंदी को भूना भगोने में। अब आपको रेसिपी किसी दिन बताऊंगी कैसे भूनते हैं। तो यहाँ मैंने पाव भाजी की कर ली है तैयारी। तो ये सारा सामान मैंने कट कर लिया है। अब ये लंच हो गया, ये फिर से खाना मांगेंगे क्योंकि संडे है भाई, इन्हें मनाना है संडे, हमारा तो संडे मन ही नहीं सकता। तो यहाँ पे मैंने पाव भाजी के सामान सारी सब्जियों सारी सब्जियाँ कट कर ली हैं। ये पाव मैंने ले लिए हैं। और तो अब मैं एक पैन
सुबह मॉर्निंग में बेकरी गए थे तो वहाँ से ले आते पाव। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है पैन, उसमें डाल दूँगी मैं बटर, बटर डाल दिया है मैंने। बटर कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया तो मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। आपके पास अगर साबुत अगर अदरक लहसुन का अदरक लहसुन है तो आप उसको कट करके भी डाल सकते हैं। <laughs> तो यह मैंने सारी सब्जियां मैंने पाव भाजी की कट कर ली थी। तो मैं इसमें डाल दूँगी सबसे पहले प्याज। प्याज को भी मैं
भून लूँगी। संडे हस्बैंड का होता है, संडे बच्चों का होता है, पर मॉम्स का नहीं होता। संडे पूरे दिन लगे रहते हैं ऐसे ही काम में। अगर वो नहीं भी करना चाहे तो उनकी मजबूरी होती है काम करने की। बच्चों को और हस्बैंड को तो पका पकाया चाहिए खाना, और फरमाइश और करते रहेंगे ये बना लो मम्मा, ये बना लो। तो ये मैंने डाल दिया इसके अंदर शिमला मिर्च अपनी, इसको भी मैं फ्राई कर लूँगी। फिर मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर कटे हुए अपने, इसको भी मिक्स कर दूँगी मैं। तो अगर आप मुझे फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और कमेंट करें कि मैं के आप कहाँ से कहाँ से देख रहे हैं मेरी वीडियो को। एंड साथ ही के साथ आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मैं जब वीडियो बनाऊं तो आपके पास तुरंत के तुरंत पहुंच जाए नोटिफिकेशन और आप तुरंत देख लें। तो अब मैं ऐसे ही वीडियो घर से रिलेटेड बनाती रहती हूँ, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। तो यहाँ मैंने आलू को भी ऐड कर दिया है और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है इसके अंदर। फिर मैंने एक चम्मच डाली है रेड चिली पाउडर, हरी लाल मिर्ची। फिर मैंने डाल दी इसके अंदर एक चम्मच धनिया। फिर मैंने इसमें डाली है हल्दी। तो मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद मेरी रात के टाइम बच गई थी दाल तो मैंने सोचा मैं इसको कैसे ख़त्म करूँ, क्योंकि संडे वाला दिन है, बच्चे तो मुँह टेढ़ा मेढ़ा करेंगे दाल खाने, दाल नहीं खाएँगे। तो मेरी लाल मसूर की दाल बनाई थी मैंने रात में, या यहाँ मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्ची एक चम्मच, यहाँ डाला है पाव भाजी मसाला, क्योंकि अगर हम पाव भाजी मसाला नहीं डालेंगे तो फिर पाव भाजी का मतलब ही क्या बनता है, तो इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है पाव भाजी मसाला। तो अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर पानी। तो मैंने ज़्यादा इसमें पानी नहीं डाला है, मैंने इसमें डाला है सिर्फ एक गिलास छोटा वाला पानी डाल दिया है मैंने इसको। फिर मैं इसको थोड़ी बहुत मिक्स कर के और उसको पंद्रह मिनट के लिए ढककर छोड़ दूँगी। लो फ्लेम पर पकने दूँगी ताकि इसकी सब्ज़ियाँ अच्छे से गल जाएँ। और फिर ये देखिए मेरी सब्ज़ियाँ अच्छे से गल गई हैं। अब मैं इसको करूँगी मैश। तो सबसे पहले इसको चला लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसके अंदर। ठीक है, अब मैं इसको मैश कर लूँगी। मैं इसे जब तक के मैश करूँगी ताकि इसकी सब्ज़ियाँ जो हैं जो अच्छे से बारीक ना हो जाए, ताकि हमें सब्ज़ी में खाते हुए जब हम खाएँ तो हमारे में कभी टमाटर कभी आलू ऐसे ही सब्ज़ी ना आए। तो मैं इसको मिक्स कर लूँ। मटर को तो मैं थोड़ा बहुत ऐसे ही छोड़ दूँगी क्योंकि मटर अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी। सॉरी आज मेरा गला ख़राब हो रहा है, मैं खांसी मुझे हो रही है तो इसलिए मेरी आवाज़ थोड़ी वैसे हो रही है। तो अब मैं इसको मैश कर लिया मैंने। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपनी रात की बची हुई दाल। ये देखें तो मैंने मसूर की दाल बनाई थी रात के टाइम, वो मेरी तकरीबन एक कटोरी से ज़्यादा बच गई थी। तो अब वो ख़राब होती, कोई खाता भी नहीं, तो इसलिए मैंने सोचा इसका कुछ यम्मी सा टेस्टी सा बनाते हैं। तो बच्चों ने काफ़ी मज़े लेके खाया ये। आप भी ज़रूर ट्राई करें घर पर। हमारी मसूर की दाल में पहले से ही टमाटर वगैरह डले होते हैं तो उसकी वजह से बहुत अच्छी बन के तैयार होती है हमारी पाव भाजी और हमें ज़्यादा सब्जियों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस हमारी दो तीन सब्जियां हैं जो घर पे थी, मैंने उसी से अपनी पाव भाजी बना ली है। ये आप देखिए कितनी गजब की बन गई है, इसकी सब्जियां भी मैश हो गई हैं अच्छे से। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसके अंदर। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। तो मेरी बिल्कुल रेडी हो गई है सब्ज़ी। तो अब मैं आप अपने पाव को सेक लूँगी। तो मैंने यहाँ पे रख लिया है बटर, वो बड़ा सा पैन। तो नॉन स्टिक मेरा तवा है ये, इसकी हालत ख़राब हो रही है। <laughs> बहुत काफ़ी सा, काफ़ी सालों का हो गया है मेरा पैन। <clears throat> तो मैंने सबसे पहले इसमें डाला है बटर। बटर को कुछ ज़्यादा ही लिया है मैंने इसलिए क्योंकि हमारे जो पाव है ना, जब तक कि बटर में अच्छे से सिके ना हो तब तक कि वो टेस्टी अच्छा ही नहीं लगता, बाज़ार जैसा टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ पे अपने पाव को अच्छे से बटर में <clears throat> लगा लिया है ताकि इसके अंदर वो अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और हमें खाने में भी वो जायका लगे जो बाज़ार में आता है।
तो आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करें ये पाव मंगा करके और घर पे ही इसी तरीके से लगा लें बटर को और सेक लें। आप किसी सब्ज़ी के भी साथ खाएँगे ना इस तरीके से पाव पाव सेक करके तो वो भी बहुत टेस्टी लगते हैं। लेकिन दाल वाल के साथ खाएँगे तो उससे तो अलग ही लगेगा। तो ये थोड़ा सा जल गया है, पर नहीं, यही सबसे ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आपको जला हुआ ज़रूर दिख रहा होगा, पर सबसे अच्छा यही लगेगा। तो मैं इसको अलट पलट करके अच्छे से सेक लूँगी। मैंने पीसों में भी करके जहाँ पे रह जाता है कच्चापन तो मैंने उस तरफ़ से भी अच्छे से सेक लिया है। ये देखें तो मैं देखें, काफ़ी देर तक मैंने इन्हें सेका ताकि ये अच्छे लगे, रेडीमेड ऐसे लगे बिल्कुल खाने में। जैसे रेडीमेड खाते हैं ना ठेले पर पाव भाजी, इसी तरीके से। तो वहाँ हम कम से कम इतनी ही पाव भाजी हम खाया दो सौ तीन सौ रुपये की खा कर आ जाते हैं। ये मेरे घर पे ही सिर्फ़ ओनली बन गई है। ये पाव आए थे साठ रुपये के और हद से सब्जियों में कितने पैसे लगे होंगे, दस दस पंद्रह रुपये लगे होंगे। मुश्किल से हमने अस्सी रुपये में अपनी पाव भाजी बना करके तैयार कर लिए घर पर। तो ये देखें मेरी सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल दूँगी। तो मैंने अपने बच्चों वाली प्लेट में डाला है बटर, ताकि बच्चे को मिर्च ना लगे, क्योंकि इसमें थोड़ी मिर्च हो जाती है, तीखी हो जाती है।
उम्मीद है आपको आज का ब्लॉग मेरा अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपके पास तुरंत तुरंत मेरी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप जैसे ही ब्लॉग में बनाऊँ और यूट्यूब पर डालूँ तो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।